नमस्ते मैं हूँ अंकी देव दृष्टीकॉन प्रोडक्शन से और आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर पिछले लेक्चर में हमने बात की थी टेम्पो यानि ताल की इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं सुर यानि हाउ टू फाइंड दे की की का मतलब क्या है सिंपल सुर अगर मैं कोई एक्जेंपल लेता हूँ चलिए आप वो प्रोग्राम से वगरा देखते होंगे इंडियन आइडल सारे गामा पा इस तरह के वहाँ जहां छोटे छोटे बच्चे आते हैं और अपना ओडिशन देते हैं आडिशन देने से पहले बहुत सारे सिंगर ये करते हैं कि वह एक की या स्केल मांगते हैं हो सकता है आपने वो सोना भी हो कि कोई आता है वो बोलता है मुझे C sharp minor चाहिए या मुझे कुछ और चाहिए वो सामने से एक note play कर देते हैं वो सुर लेते हैं और इसके उपर गाना गाते हैं वो भी exactly इसी चीज के उपर काम कर रहे होते हैं एक की लेते हैं उस की के उपर पूरा गाना गा देते हैं अब आपके सामने है ये FL की एक छोटा सा ये VST है और हो सकता है आपके पास घर में कोई बड़ा कीबोर्ड हो कोई हर्मोनियम हो या और कुछ चीज हो आप उसके उपर भी देख रहे होंगे इस तरह कुछ पैटरन बना होता है मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि ये पैटरन का टेकनिकल मतलब क्या है आप देख सकते हैं दुनिया में कोई भी कीबोर्ड कोई भी प्यानो के उपर इस तरह से ही बना होगा वाइट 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 बटन होगे और उपर होगा टू ब्लैक थ्री ब्लैक थ्री ब्लैक दो काले तीन काले और यह अपने आपको रिपीट करता जाएगा चलिए यहाँ से मैं आपको बताता हूँ हमारा एक ओक्टेव होता है एक ओक्टेव के अंदर टोटल साथ सुर होते हैं एक तो तीन चार पांच छे साथ और इनके बीच में शाप्स या फ्लैक होते है C एक सुर है D एक सुर है दोनों के बीच में जो पहला ब्लैक है उसे हम C शाप क्यों लिखा है यहाँ पर यह हैश को हम शाप भी बोल सकते हैं C के आगे वाला ब्लैक C शाप D के पिछे वाला ब्लैक D फ्लैक इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है C शाप इकल टू D फ्लैक same goes for A और B के बीच में अगर हम देखते हैं A के आगे वाला black A sharp B के पीछे वाला black B flat A sharp equal to B flat तो इस तरह से आप अभी खोदी बता सकते हैं F के आगे वाला है F sharp तो G के पीछे वाला क्या हुआ G flat अब अगर आप देखते हैं यह मेरा एक पूरा octave है जिसमें 7 सूर है 5 आदे सूर है यह उसके बाद फिर से अपने आपको repeat करता है अभी आप अगर चाहिए यहाँ देखें चाहिए अपने पास जो आपका midi board है या keyboard है वहाँ देखें तो आप यही देखेंगे कि how to find the key of a song किसी भी गाने की की निकालने का सबसे simple तरीका क्या है चलिए कोई गाना लेते हैं चलिए यह चलाते हैं अब कोई भी गाना जब चलता है आपको उसके साथ साथ बस humming करनी है यह याद रखिए की निकालने का दुनिया में 90% musicians इसी तरीके से की निकालते हैं और सबसे आसान और basic तरीका है गाना चल रहा है उसके साथ साथ आपको बस humming करनी है किस तरह से मुझे देखिए मैंने एक साथ humming ली एक सुर लिया आपने देखा होगा वो auditions की जो मैं बात कर रहा था उसमें भी singer गाना गाने से पहले एक humming लेते हैं ताकि वो सुरू पकड़ते हैं उसके उपर गाना शुरू कर देते हैं अब मुझे यह जो हमिंग करके मैंने अपने मन से सुर निकाला वो ढूंड़ना यहां पर कहा है तो हमिंग करके जिस नोट के उपर आया वो है यह नोट अब यह नोट कौन सा है अगर हम यहां जाते हैं मैंने आपको पता है था यह है मेरा सी तो इसके पिछले वाला बी हमारा humming करके इस गाने की जो की निकली है वो है बी और अगर मैं लोर आक्टेव के उपर बी जाता हूँ एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा अगर आप देखेंगे मैं गाना चलाओंगा उसके साथ साथ मैं बाकी कीज के उपर भी क्लिक करता जाओंगा आप खुद ही देखेंगे कि कोई और नोट उसके उपर टेकनिकली नहीं बैठ रहा होगा जिस तरह से ये बी बैठता है फोड़ा वॉल्यूम कम कर देते हैं आप देखेंगे कोई भी नहीं बैठ रहा जिस तरह से बी बैठेगा लोर ओक्टेव बी यही बैठ रहा है और कोई नहीं बैठ रहा तो आपको एक ओवराल आइडिया हो गया होगा किस तरह से की निकालते हैं मुझे मालूम पढ़ गया है कि मेरा यह जो गाना है इसकी जो की है वो है बी राइट क्लिक प्यानो रोल दूसरी चीज जो मैंने पिछले लेक्चर में बात की थी टेम्पो उसे हम किस तरह से निकालेंगे चलिए फिर एक गाना सुनते हैं कहां गया यह रहा इस तरह से कोई भी गाना जब आपने रिमिक्क करना है चाहे आपने अपना खुद का गाना बनाना है चाहे किसी और म्यूजिक के साथ किसी पर्टिकुलर आर्टिस्स के साथ क्लैबरेशन करनी है उसके पास अल्रेडी एक धुन मन में है इस तरह से ही आपका कोई भी म्यूजिक बनने का जो पहला स्टेप होगा वो यही होगा ताल निकाली सुर निकाला अब सुनिये चली यह सुनते हैं क्या कहता है अब जब आप साथ साथ हमिंग कर रहे होंगे सिरफ एक की नोट नहींक कहीं बार हो सकता है आपके मन में अलग लग नोट भी भजरे जो हू. यह तीनो नोट ही टेकनिकल ली उसके उपर बैट रहे होंगे क्योंकि यह 3 note scale के उपर आते है scale exactly के चीज़ है वो भी हम आगे जाके पढ़ेंगे जरूर लेकिन आपको तवज्जो देनी है आपको बहुत ही concentration से ध्यान देना है कि कौन सा exact वो note है जो पूरे गाने के अंदर कहीं भी fit बैट सकता है आपको हमिंग करने हैं साथ साथ तो यहीं आएगी मैंने यह पर लगा दिया है यह है चली फिर से सुनते है आप देख रहे हैं exactly वो ही नोट हम बैट रहे है कहीं और क्लिक करेंगे वो वैसा बैठता ही नहीं है साथ चला के दिखाते है यही बैठेगा देखो थोड़ा आगे लेके जाते हैं तो आपको कोई भी गाना सुनना है उसके साथ धामिंग करनी है बहुत कंसेंट्रेशन से ध्यान देना है शुरू शुरू में आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है क्योंकि मेरे पास जितने भी स्टूडेंटस आते हैं एक होता है करम जीवी एक होता है बुद्दी जीवी बुद्धी जीवी जिसको अल्रेडी गिफ्ट है कि वो सुनके उसके कान अल्रेडी बड़े ट्रेन है वो सुनके बहुत जल्दी ढून लेता है कुछ लोगों को बहुत देर लगी कि ढूनने में लेकिन इस चीज के आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना किसी को दो डिन लगते हैं、 किसी को चार दिन लगते हैं लेकिन पांचमें दिन हर इंसान को मालूम होता है किस तरह से की निकलती है में चीज है, आपने सिरफ प्राक्टिस करते रहिं है तो की ढूनने के लिए आपको कांसेंट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है आपने दुरुदर ध्यान नहीं देना है, आप यह नहीं देखेंगे, मेरा सुरूपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, अरे मैं तो ढूंड नहीं पाता, मुझे तो 10 दिन हो गए है, मुझे अभी भी प्रॉब्लम आ रही है, ऐसा कुछ नहीं है, यह प्रॉब्लम अपने अप कोई भी पांच गाने चुनिएगा, यूट्यूब के ऊपर या आपके आईपॉड के अंदर जो भी होगा, उससे सुनना, सुनने से हमिंग करना और हमिंग करके आपको कमेंट सेक्शन में ये लिखना है कि कौन सी की उस गाने की है, मैं रिप्लाइ करूँगा और मैं रहे हैं या गलत बता रहे हैं, उससे एक mutually ये भी हो जाएगा, हाँ ठीक है, जो आपने वो की निकाली है, वो सही है या गलत, तो आपको भी कनफर्म हो जाएगा, तो बहुती सिंपल तरीका है, अब हम पिछले लेक्शर और इस लेक्शर में पता कर चुके हैं कि ताल और स Chigun Productions, signing out, Namaste.